अब हम गोलीय पृष्ठ, चाहे वो उत्तल हो चाहे अवतल हो, इनके मुख्य फोकस के बारे में चर्चा करते हैं। गोलीय पृष्ठ के दो मुख्य फोकस होते हैं। पहला, प्रथम मुख्य फोकस। प्रथम मुख्य फोकस एक्चुअली एक ऐसा बिंदु होता है मुख्य अक्ष पर जहाँ पर किसी वस्तु को यदि हम इमेजिन करते हैं या फिर वहाँ पर कोई वस्तु रखते हैं तो वहाँ से निकलने वाली सारी किरणें या वहाँ से आपतित होने वाली सारी किरणें अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएं। मतलब इस बिंदु पर यदि कोई वस्तु रखे और यहाँ से सारी किरणें निकल रही हों या फिर इस बिंदु से आती हुई किरणें जो प्रतीत हो रही हों वो अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएंगी। इसका मतलब वस्तु कहाँ पर स्थित है? वस्तु फोकस पर स्थित है। और इस प्रथम मुख्य फोकस यानी कि फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस, इसकी दूरी अगर ध्रुव से नापी जाती है तो इस दूरी को हम बोलते हैं प्रथम मुख्य फोकस दूरी, जिसको हम दर्शाते हैं स्मॉल लेटर एफ वन। और फोकस को किससे दर्शाते हैं? फोकस और फोकस बिंदु को किससे दर्शाते हैं? कैपिटल लेटर एफ वन से, और ये दूरी को स्मॉल लेटर एफ वन से। इसका मतलब आ, ये इस फोकस, मुख्य फोकस बिंदु पर यदि वस्तु रखी जाती है, वस्तु की दूरी हम किससे दर्शाते हैं? यू से। तो आ, जब ये अपवर्तन के पश्चात सारी किरणें समांतर हो जाएंगी तो समांतर किरणें कहाँ पर मिलती हैं? हम ये मान के चलते हैं कि समांतर किरणें कहीं एक दूसरे को अनंत पर कट करती होंगी। इसका मतलब जो प्रतिबिंब का निर्माण होगा वो कहाँ पर होगा? अनंत पे होगा। इसका मतलब हम वस्तु की दूरी u को F1 ले सकते हैं, यानी कि मुख्य, अ, प्रथम फोकस दूरी ले सकते हैं, और प्रतिबिंब की दूरी कहाँ पर होगी? अनंत पे। तो v यानी कि प्रतिबिंब की दूरी हम अनंत लेंगे। तो इस प्रकार हमारे पास होगा u बराबर F1 और v बराबर अनंत। और फॉर्मूला जो हमने अपवर्तन का निकाला था गोलीय पृष्ठ के लिए, चाहे वो उत्तल हो चाहे अवतल हो, सभी स्थिति में ये तो समान था। तो ये होगा mu upon v minus one upon u equal to mu minus one upon r। यह मान रख देते हैं, v के जगह अनंत लिखते हैं, u के जगह एफ वन लिखेंगे, तो ये फॉर्मूला बन जाएगा म्यू अपॉन अनंत minus one upon F one equal to mu minus one upon r.
अब ये अनंत से डिवाइड करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, minus one upon F one बराबर mu minus one upon R. ये माइनस साइन को उस साइड ले गए तो ये बन जाएगा one upon F one equal to minus mu minus one upon R. और यदि हम प्रथम मुख्य फोकस दूरी एफ वन देखें तो एफ वन बराबर व्युत्क्रम ले लेते हैं, ये हो जाएगा minus R upon mu minus one. इसका मतलब यहाँ हम देखें एफ वन और आर का संबंध ये कैसा है, माइनस साइन हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, मतलब ये दोनों के जो चिन्ह होंगे ये विपरीत होंगे। माइनस चिन्ह तो हमेशा विपरीत दिशा का ही घोषक होता है, इसलिए ये एक दूसरे के विपरीत होंगे। इसलिए जब हम बात कर रहे हैं उत्तल गोलीय पृष्ठ की, तो उत्तल गोलीय पृष्ठ के लिए आर का मान धनात्मक होता है, तो जब आर का मान धनात्मक होगा तो इस सूत्र अनुसार एफ का मान ऋणात्मक होगा। और अवतल गोलीय पृष्ठ के लिए आर का मान ऋणात्मक होता है, तो अवतल गोलीय पृष्ठ के लिए एफ का मान धनात्मक होगा। यानी इसको हम लोग चित्र में देखना चाहें तो किस प्रकार इसका चित्र बनेगा, ये हम यहाँ पर एक उत्तल गोलीय पृष्ठ ले रहे हैं। इस उत्तल गोलीय पृष्ठ की जो त्रिज्या होती है, वक्रता त्रिज्या धनात्मक होती है क्योंकि केंद्र इसका अंदर की ओर बनता है, तो इसका फोकस जो होगा, प्रथम मुख्य फोकस, वो उसकी विपरीत दिशा में होगा, मतलब इस तरफ होगा। और यहाँ से जो भी किरणें निकलेंगी और इस पृष्ठ पर आपतित होंगी वो सारे अपवर्तन के पश्चात इस मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएंगे। लेकिन यदि हम अवतल पृष्ठ के लिए निकालें तो अवतल गोलीय पृष्ठ हम देखते हैं इस प्रकार कर्व रहता है, अंदर की ओर ये गहरा रहता है, धंसा हुआ रहता है, तो इसकी त्रिज्या, अ, इस साइड बनेगी, सामने की ओर बनेगी, तो इसकी त्रिज्या ऋणात्मक है। अब ये त्रिज्या ऋणात्मक हुई तो इसकी जो फोकस दूरी होगी वो धनात्मक होगी, मतलब अपतित किरणों की दिशा में होगी। तो हम ये मान के चल रहे हैं ये अपतित किरणें इस प्रकार ये वस्तु से, और ये अपतित किरणों को यदि हम देखें तो ये कहाँ जाती हुई प्रतीत हो रही है, इस बिंदु से जाती हुई प्रतीत हो रही है, जिसको हम यहाँ पर ले रहे हैं प्रथम मुख्य फोकस। तो इस प्रकार की जो किरणें होंगी वो अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएंगी। और ये जो बिंदु है जहाँ से हम देख रहे हैं कि आपतित किरणें जाती हुई प्रतीत हो रही हैं, वो बिंदु कहलाएगा प्रथम मुख्य फोकस, यानी कि फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस, जिसको हम दर्शा रहे हैं यहाँ पर एफ वन से। इसी प्रकार गोलीय पृष्ठ में द्वितीय मुख्य फोकस भी होता है, यानी कि सेकंड प्रिंसिपल फोकस।
अब ये सेकंड प्रिंसिपल फोकस क्या होता है? ये जस्ट फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस का अपोजिट कॉन्सेप्ट है। फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस में हमने एक ऐसा बिंदु लिया था जहां से आपतित किरणें आ रही थी और अपवर्तन के पश्चात क्या हो रहा था, ये मुख्य अक्ष के समांतर हो रही थी। लेकिन द्वितीय, अ, प्रिंसिपल फोकस में या द्वितीय मुख्य फोकस में क्या होता है, जो किरणें समांतर आती हैं वो अपवर्तन के पश्चात जाकर इस बिंदु पर मिल जाती है या इस बिंदु पर मिलते हुए प्रतीत होती है। इसका मतलब वस्तु कहाँ पर रखा हुआ है, यहाँ अनंत में, जिसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, फोकस पर। तो उसको हम सूत्र अनुसार समझें तो यहाँ पर हम u लिखेंगे बराबर अनंत, क्योंकि जो वस्तु की दूरी है वो कहीं अनंत पे, क्योंकि समांतर किरणें आ रही है, मतलब वस्तु बहुत दूरी पर यानी अनंत पे रखा होगा, जिसका प्रतिबिंब बन रहा है फोकस पर हम कह रहे हैं, तो v बराबर हो जाएगा F2। हम द्वितीय मुख्य फोकस को F2 से दर्शाते हैं, इस दूरी को स्मॉल लेटर F2 से। तो फॉर्मूले के अनुसार फॉर्मूला वही था, mu upon v minus one upon u equal to mu minus one upon r। यहाँ मान रख देते हैं तो यहाँ मिलेगा म्यू अपॉन v के जगह हम लिखेंगे F2 और u के जगह लिखेंगे वन अपॉन अनंत, बराबर हो जाएगा mu minus one upon r। अब वन अपॉन इन्फिनिटी होता है ज़ीरो, तो हमारे पास बचेगा mu upon F two equal to mu minus one upon r. और यहाँ से हम, आ, म्यू को अब पक्षांतर करते हैं, राइट साइड ले जाएंगे तो ये नीचे इंटू हो जाएगा, one upon F two equal to होगा mu minus one upon mu R. हमको तो एफ टू का मान चाहिए, यानी कि द्वितीय मुख्य फोकस दूरी चाहिए, तो व्युत्क्रम ले लेंगे, एफ टू बराबर होगा mu r upon mu minus one. ये है द्वितीय मुख्य फोकस दूरी का सूत्र। और इस सूत्र से देखें हम तो ये दोनों के बीच में यानी कि, अ, वक्रता त्रिज्या और एफ टू के बीच में संबंध आप देख रहे हैं, यहाँ द-, दोनों ही पक्षों में धनात्मक हम देख रहे हैं, यानी कि वक्रता त्रिज्या धनात्मक होगी तो फोकस दूरी भी धनात्मक होगी, वक्रता त्रिज्या ऋणात्मक होगी तो फोकस दूरी भी ऋणात्मक होगी। इसको हम दोनों गोलीय पृष्ठ के लिए चित्र अनुसार समझने की कोशिश करते हैं। यदि हम उत्तल पृष्ठ लेते हैं तो उस उत्तल पृष्ठ में हम देखें तो यदि, अ, ये उत्तल पृष्ठ के लिए हम देखें तो ये वक्रता त्रिज्या इस माध्यम के अंदर ही होगी। अब ये वक्रता त्रिज्या हम धनात्मक ले रहे हैं तो फोकस दूरी भी सेम डायरेक्शन में होनी चाहिए, उधर ही होनी चाहिए। तो ये समांतर किरणें जो मुख्य अक्ष के आ रही हैं वो अपवर्तन के पश्चात इसी डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में हम देख रहे हैं, जिस दिशा में हम देख रहे हैं, आ, त्रिज्या होगी इसकी वक्रता वहीं पर ही होगा, मतलब ये, आ, इस साइड ही कहीं पर आकर मिलेंगे, और जिसको हम दर्शाएंगे एफ टू से और इस दूरी को स्मॉल लेटर एफ टू से।
वैसे ही यदि हम इस अवतल पृष्ठ के लिए लें तो अवतल पृष्ठ की त्रिज्या हम देखते हैं कि ऋणात्मक होती है, इस पृष्ठ के सामने बनेगी। तो यदि हम मुख्य अक्ष के समांतर किरणें लेंगे तो अपवर्तन के पश्चात इस प्रकार जाएंगी कि वो कहाँ से आती हुई प्रतीत होंगी, इस बिंदु पर, यानी कि ये फोकस दूरी भी ऋणात्मक ही होगी। जिस डायरेक्शन में या जिस दिशा में वक्रता त्रिज्या थी उसी दिशा में ही ये फोकस दूरी भी होगी। और इसे हम दर्शाएंगे F2 से और ये फोकस दूरी दर्शाई जाएगी स्मॉल लेटर F2 से। तो इस प्रकार हम देखें कि इस गोलीय पृष्ठ के दो मुख्य फोकस होते हैं, एक प्रथम मुख्य फोकस और दूसरा मुख्य फोकस। इन दोनों मुख्य फोकस में भी संबंध है। हमने अभी ये दोनों मुख्य फोकस का समीकरण ज्ञात किया था। यदि इन दोनों मुख्य फोकस के समीकरण को हल करने के लिए हम प्रथम मुख्य फोकस दूरी जो हमने ज्ञात की थी उसको द्वितीय मुख्य फोकस दूरी से भाग देते हैं तो हमारे पास मिलेगा F1 one upon F two बराबर बराबर के साइड हम समीकरण का बाकी हिस्सा लिख देते हैं, minus R upon mu minus one upon mu R upon mu minus one. यहाँ से r upon mu minus one ऊपर और नीचे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों से कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास बचेगा माइनस वन अपॉन म्यू। इसका मतलब F one upon F two equal to minus one upon mu. और यहाँ से हम देखें तो F2 बराबर हो जाएगा माइनस म्यू एफ वन। ये F2 द्वितीय मुख्य फोकस दूरी है और F1 प्रथम मुख्य फोकस दूरी है और इन दोनों के बीच में आप संबंध में देखेंगे माइनस का साइन आ रहा है और माइनस साइन हमेशा इस बात का द्योतक होता है ये दोनों राशियां एक दूसरे के विपरीत होंगी, यानी कि प्रथम मुख्य फोकस एक दिशा में बनेगा तो द्वितीय मुख्य फोकस उसके अपोजिट बनेगा। और यहीं से इसी समीकरण से हम आगे देखें तो mu F one plus F two बराबर क्या मिलेगा, ज़ीरो। इस समीकरण को अभी हम ध्यान में रखेंगे क्योंकि कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आंकिक प्रश्न आते हैं जहाँ पे ये फॉर्मूला यूज़ होता है। अभी इन्हीं दोनों के बीच में संबंध को यदि हम आगे बढ़ाएं और हम F1 को u से डिवाइड करें और F2 को v से डिवाइड करें तो राइट साइड में क्या मिलेगा, इन दोनों को जोड़ने पर हमें मिलेगा F1 upon u plus F2 upon v equal to minus r upon u bracket के अंदर mu minus one plus mu r upon v bracket के अंदर म्यू माइनस वन।
इसको हम आगे सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट स्टेप में r upon mu minus one common लेते हैं, तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा mu upon v minus one upon u. तो ये समीकरण बन जाएगा F one upon u plus F two upon v equal to r mu minus one into mu upon v minus one upon u. और हम जानते हैं mu upon v minus one upon u equal to होता है mu minus one upon R के। तो इसके स्थान पर हम मान रख देते हैं। मान रखने पर हमें मिलेगा r mu minus one into mu minus one upon r, और ये कैंसिल हो जाएंगे और मिलेगा सिर्फ वन। इस प्रकार जो नेक्स्ट संबंध एफ वन और एफ टू में हमें प्राप्त हो रहा है वो है F one upon u plus F two upon v equal to one. तो इस प्रकार हम इस एफ वन और एफ टू के बीच में जो दो संबंध प्राप्त हुए हैं उनको अलग-अलग स्थितियों में इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी हमने इन गोलीय पृष्ठों से अपवर्तन की घटना को समझा और इसमें हमने देखा कि जो, अ, माध्यम हमने लिया है इस गोलीय पृष्ठ का, अ, उसका कोई दूसरा पृष्ठ हम नहीं ले रहे थे, मतलब उसका एक अपवर्तक पृष्ठ था जो गोलीय था, लेकिन जो वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा था वो माध्यम के अंदर ही बन रहा था। इस माध्यम का दूसरा छोर हमने लिया ही नहीं। लेकिन यदि इस माध्यम को हम बाउंडेड कर दे, बांध दें एक और पृष्ठ से, तो जो इस प्रकार के पारदर्शी माध्यम की बनी हुई युक्ति होती है जिसमें कि दो पृष्ठ होते हैं, इसको हम कहते हैं लेंस। यानी कि लेंस एक ऐसी पारदर्शी समांगी माध्यम है जिसमें कि दो पृष्ठ होते हैं। इसमें से एक पृष्ठ तो गोलीय होगा ही होगा, क्योंकि हम, अ, गोलीय पृष्ठ के बारे में अपवर्तन की चर्चा कर रहे हैं। दूसरा पृष्ठ गोलीय भी हो सकता है या तो ये समतल भी हो सकता है। कुल मिलाकर लेंस एक ऐसी युक्ति है या फिर लेंस एक ऐसा पारदर्शी समांगी माध्यम है जो कि कितने पृष्ठों से मिलकर बंधा हुआ है, ये दो पृष्ठों से मिलकर बंधा हुआ है, जिसमें से एक पृष्ठ तो गोलीय होना ही चाहिए और दूसरा पृष्ठ गोलीय हो भी सकता है या तो समतल भी हो सकता है। इस प्रकार लेंस दो भागों में बांटे जाते हैं। एक तो उत्तल लेंस, जिसको हम लोग कॉन्वेक्स लेंस के नाम से जानते हैं, और दूसरा होता है अवतल लेंस, जिसे हम कॉन्केव लेंस कहते हैं। कॉन्वेक्स लेंस ये भी तीन प्रकार का होता है। इसमें से पहला है उभय उत्तल लेंस, जिसको हम इंग्लिश में बाई कॉन्वेक्स लेंस या डबल कॉन्वेक्स लेंस कहते हैं।
यदि हम सिंपल कॉन्वेक्स लेंस भी कहें तो वो अंडरस्टूड रहता है कि वो कौन सा लेंस होगा, ये बाई कॉन्वेक्स लेंस होगा जिसके दोनों ही पृष्ठ उत्तल होंगे, यानी कि दोनों ही पृष्ठ उभरे हुए या फिर कॉन्वेक्स होंगे। इसको यदि हम चित्र में देखें तो इस प्रकार बनता है, इसके दोनों ही हिस्से बीच से उभरे हुए हैं और ये किनारों से पतला है। यहाँ पर हम दूसरे वैरायटी का कॉन्वेक्स लेंस लें तो इसमें से जो पहला पृष्ठ जहाँ पर प्रकाश किरण अपतित होगी वो समतल होगा और दूसरा वाला पृष्ठ ये होगा उत्तल। इस प्रकार के लेंस को हम कहते हैं समतला उत्तल लेंस, यानी कि प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। तीसरी वैरायटी इसमें है, इसमें जिस पृष्ठ पर प्रकाश किरण अपतित होगी सबसे पहले वो होगा अवतल, यानी कि अंदर की ओर धंसा हुआ, और जो दूसरा पृष्ठ है जहां से प्रकाश की किरण अपवर्तन के पश्चात निर्गत होगी, बाहर निकलेगी, उस बाउंडेड माध्यम को खत्म करेगी, वो हिस्सा होगा उत्तल। तो इस प्रकार के लेंस को हम कहते हैं अवतलो उत्तल लेंस, यानी कि कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस। पहला वाला पृष्ठ कॉन्केव, दूसरा वाला कॉन्वेक्स, कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस। इसी में जो दूसरे वैरायटी की लेंस है वो है अवतल लेंस, यानी कि कॉन्केव लेंस। इस अवतल लेंस को यदि हम छुएं तो इसका जो बीच का हिस्सा है वो पतला लगता है और जो किनारे का हिस्सा है वो मोटा लगता है। इसमें भी तीन प्रकार के लेंस होते हैं। सबसे पहला है उभय अवतल लेंस, जिसको हम इंग्लिश में बाई कॉन्केव या डबल कॉन्केव लेंस कहते हैं। इस लेंस के दोनों ही पृष्ठ कॉन्केव यानी कि अवतल शेप में होते हैं। अगर हम इसको चित्र में देखें तो ये वाला हिस्सा भी अंदर की ओर धंसा हुआ होगा और वो वाला पृष्ठ भी अंदर की ओर धंसा होगा, यानी कि इसके दोनों पृष्ठ अवतल होंगे। यदि हम सा, साधारणतः अवतल लेंस से भी कहते हैं तो वो अंडरस्टूड रहता है कि वो कौन सा लेंस होगा, वो बाई कॉन्केव लेंस ही होगा। इसमें जो दूसरी वैरायटी है वो है समतला अवतल लेंस, यानी कि जो पहला हिस्सा जिस पर प्रकाश किरण अपतित होने वाली है वो हिस्सा समतल रहेगा और जो दूसरा हिस्सा है वो अवतल रहेगा, इसलिए ये कहलाता है प्लानो कॉन्केव लेंस। और इसमें जो तीसरी वैरायटी है उसमें जिस पृष्ठ पर प्रकाश अपतित होने वाली है वो हिस्सा उभरा हुआ रहेगा और दूसरा वाला हिस्सा अवतल रहेगा, यानी कि चित्र में हम देखें तो इस प्रकार रहेगा, पहला वाला हिस्सा उत्तल और दूसरा वाला हिस्सा अवतल, इसलिए इस लेंस को हम कहते हैं उत्तला अवतल लेंस, यानी कि कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस। तो इस प्रकार ब्रॉडली हम देखें तो लेंस दो ही प्रकार के होते हैं, एक कॉन्केव और दूसरा कॉन्वेक्स, यानी कि एक अवतल और दूसरा उत्तल। लेकिन इसको अगर डीपली हम देखें तो ये छह प्रकार के होते हैं।
और अलग-अलग स्थितियों में अलग-अलग प्रकार के लेंस का इस्तेमाल किया जाता है।